सिद्धार्थ और शहनाज आए Biggboss 13 में और वो शो बहुत ज़्यादा हिट साबित हुआ। Biggboss की हिस्ट्री का सबसे हिट सीज़न इसे माना जाता है और सिद्धार्थ और शहनाज की वजह से ही ये शो इन ऊंचाइयों तक पहुंचा। और सिद्धार्थ और शहनाज को जिस तरह से लोग प्यार कर रहे थे, अपना प्यार बरसा रहे थे, वो आज भी दिलों में राज करते हैं। ऑडियंस आज भी पसंद करती है सिद्धार्थ और शहनाज को देखना और Biggboss 13 को आज भी याद किया जाता है तो SidNaaz के नाम की वजह से ही याद किया जाता है। उसके बाद जितने भी सीज़न आए वो सभी Biggboss 13 की ऊंचाइयों को पाना चाह रहे हैं। Biggboss 14 की बात करें, ओटीटी की बात करें या फिर सीज़न 15 की, सभी सिद्धार्थ और शहनाज बनने की कोशिश कर रहे हैं। कंटेस्टेंट SidNaaz moment देने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ तक कि मेकर्स भी यही चाहते हैं कि कोई ऐसा कपल बन जाए जो SidNaaz की तरह ही हो, जिसके कारण शो को हाइप मिल सके। लेकिन ऐसा तो हो ही नहीं पा रहा है गाइस, ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि SidNaaz का रियल बॉन्ड था जो कि फैंस को पसंद आया। ऐसे फेक बनकर आप फैंस के दिलों पर राज नहीं कर सकते, जगह नहीं बना सकते। तो गाइस वही चीज़ें सामने आई हैं और Biggboss की हिस्ट्री का सबसे बुरा दौर चल रहा है Biggboss 15 में। टीआरपी गाइस घटकर एक रह गई है, एक टीआरपी, ऐसा तो हिस्ट्री में कभी हुआ ही नहीं है। बिल्कुल ही टीआरपी गिर चुकी है और अब इसके चलते मेकर्स ने कुछ बड़े फैसले लेने का निर्णय ले लिया है। उन्होंने सोचा है कि इस शो को जल्द से जल्द बंद कर दिया जाएगा। खबरें तो यहाँ तक आ रही हैं कि जनवरी में ही इस शो पर ताला लगा दिया जाएगा क्योंकि मेकर्स बहुत ज़्यादा है और टीआरपी गिर रही है, तो इस तरीके से लॉस में जा रहा है शो, जो कि मेकर्स बिल्कुल भी नहीं चाहते हैं। इस शो को भाई कोई भी नहीं बचा पा रहा है। अब अंदाज़ा तो ये भी लग रहा है क्या इस शो पर एज अ गेस्ट शहनाज को बुलाया जाएगा। अब ये देखने वाली बात होगी गाइस, सारी खबरें हैं, अब इनमें कितनी सच्चाई होती है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन शो की टीआरपी गिरकर एक हो चुकी है Biggboss 15 की। गाइस ये जानकर आप क्या कहना चाहेंगे comment बॉक्स में मुझे ज़रूर बताइएगा और लेटेस्ट अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। Thanks for watching.